ये आज हम लोग एक रूम का विजिट करने जा रहे हैं वास्तु को लेकर। इनको परेशानी आ रही थी, आपको हेल्थ से रिलेटेड परेशानी आ रही थी। सबसे पहले हम लोग उसके किचन को देखते हैं। देख लीजिए, ये किचन हो गई आपको, ठीक है। यहाँ गैस बर्नर रखा हुआ है, इंडक्शन कुक रखा हुआ है, और यहाँ देखिए गैस चूल्हे हैं, ये फ्रिज है। फिर इनके पहले मास्टर बेडरूम आ गए हैं आपको, देख सकते हैं आप, ठीक। उसके बाद ये दूसरे बेडरूम है आपको, और इसी के साथ इनका यहाँ पर ये सामने जो दरवाज़ा दिख रहा है आपको, बाथरूम हो गए आपको। अब ये देखिए हॉल हो गए, ठीक, देख सकते हैं। फिर यहाँ पर इसके पूजा रूम है, ओके। अब ये इनका मेन एंट्रेंस हो गया, ठीक है। हम लोग ग्रिड बनाएंगे इसका, इस घर का ग्रिड बनाएंगे और जानेंगे कि कौन से जोन में क्या चीज़ें पड़ रही हैं, आखिर क्यों परेशानी इनको आ रही है। हेल्थ को लेकर परेशानी आ रही है और थोड़े से फाइनेंशियल भी कुछ कुछ परेशानी इनको आ रही है। तो हम लोग अब शेयर करते हैं इनका मैप और बनाते हैं और उसमें सोलह जोनों को निकालते हैं दोस्तों। हाँ, तो ये इनका डायग्राम देखिए बना हुआ है, ठीक ना। मैंने इसमें सोलह जोन भी निकाला हुआ है, साथ में मैंने इसमें सेंटर पॉइंट भी निकाला हुआ है। मैंने पिछले वीडियो में आपको सेंटर पॉइंट निकालने के लिए मैंने सिखाया हुआ है, साथ ही किस प्रकार हम लोग सोलह जोन निकालते हैं मैंने पिछले वीडियो में भी सिखाया हुआ है। यदि आपने नहीं देखा तो उसे अवश्य देखिए। अब इनकी परेशानी मैंने बताया था कि हेल्थ से रिलेटेड परेशानी आ रही थी इन्हें, और साथ ही साथ इन्हें पैसे की भी परेशानी आ रही थी। तो हम लोग देखते हैं कि इसके एंट्रेंस आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ से इनका एंट्रेंस आ रहा है, ठीक ना। इसके जो घर है आपको पश्चिम मुखी घर हो गए आपको, क्योंकि वेस्ट हमारे इधर से आ रहे हैं आपको। जैसे ही हम लोग आपने आपको मैंने वीडियो में दिखाया था, जैसे ही हम लोग घर में अंदर प्रवेश करते हैं तो सबसे पहले मुझे किचन दिखता है, ठीक है। किचन दिख रहा है। किचन देखिए किस जोन में, नॉर्थ और एन एन ई के जोन में किचन यहाँ दिखाया जा रहा है। और उनका जो बर्नर है, जो गैस चूल्हा रखा हुआ था, एग्जैक्ट नॉर्थ के जगह पर गैस चूल्हा रखा हुआ था। तो क्या हो गया, एंटी एलिमेंट हो गया। यहाँ खाना बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर एंटी एलिमेंट आग, अग्नि का यहाँ पर अच्छा नहीं माना जाता है। तो हमने उसे सजेशन दिया कि आप तो इसको घसका नहीं सकते हैं, क्या कि या हम इधर N N N N E की तरफ भी ले जाएंगे वो भी गड़बड़ है, यदि हम एन एन डब्ल्यू की तरफ भी ले जाते हैं वो भी गड़बड़ है। तो हमने उसे सजेशन दिया, उपाय दिया है कि कम से कम आप चूल्हे के नीचे, ठीक ना, या तो ग्रीन मार्बल का पत्थर रख सकते हैं आप, या नहीं तो ग्रीन कलर का बहुत सारे मैट आते हैं, आप चूल्हे के अंदर रखें, जिससे क्या होगी, जो अग्नि के जो एट्रीब्यूट्स हैं, जो आग है, जो हमारे इस जोन को खराब कर रहे हैं, उसमें कहीं ना कहीं बहुत सुधार आएगा आपको। और हम लोग जब भी किसी जोन को देखते हैं, यदि उस जोन में प्रॉब्लम आती है तो उसके अपोजिट भी हम लोग अवश्य देखते हैं। उसके अपोजिट आप देख सकते हैं नॉर्थ के अपोजिट साउथ आ रहा, तो साउथ यहाँ पर ठीक है, यहाँ कोई भी एंटी एलिमेंट्स नहीं, यहाँ पर उनके सोफे रखे हुए हैं। ये जो कलर है, जो साउथ का जो दीवार है, जो कलर है, ये हमारा साउथ का आ रहा आपको मतलब ऑफ वाइट कलर आ रहा है। और किसी भी प्रकार के यहाँ कोई भी एंटी ना तो कलर्स है ना एंटी एलिमेंट, तो ये जोन ठीक है। तो मैंने यहाँ सजेशन दिया कि आप ग्रीन कलर के मार्बल रख सकते हैं। साथ में ये जो गोल सर्कल आप देख रहे हैं, यहाँ पर उनका गैस का सिलेंडर रखा हुआ, जो हमारे हेल्थ को, क्या कि एन एन ई के जोन आ जाते हैं, हमारे हेल्थ के जोन आते हैं, ठीक ना, हमारे हीलिंग के जोन आते हैं, हमारे इम्यूनिटी के जोन आते हैं, कहीं ना कहीं ये हमें हेल्थ में परेशानी क्रिएट कर रहा है। तो इसके नीचे भी मैंने बोला कि आप क्या करो, यहाँ पर यहाँ पर यदि आपकी नॉर्थ है तो यहाँ पर भी आप ब्लू कलर के सर्किल यहाँ बना के उसके अंदर में आप गैस के जो सिलेंडर है उसे रखें, जिससे होगी कि हमारे ये जोन जो खराब हो रहे हैं कहीं ना कहीं सुधार आएगा। अब देखते हैं इनके बेडरूम। बेडरूम देखिए, इनका जो मास्टर बेडरूम ये हो गया आपको, ठीक ना। इनके दो बेडरूम, एक ये बेडरूम है, एक ये बेडरूम है, और ये पूरे पूरे हॉल हो गए। Master bedroom master bedroom N E north east की तरफ आ रहा है, अर्थात ईशान कोण की तरफ आ रहा है। तो हमारे ज्योतिष शास्त्र, सॉरी ज्योतिष शास्त्र बोले वास्तुशास्त्र में नॉर्थ ईस्ट को जितना खाली रखा जा सके उतना अच्छा होता है। वहाँ पर बेडरूम बनाना उतनी अच्छी नहीं कही गई है। क्या है कि यदि इस रूम में सोने वाले व्यक्ति को हमेशा चिड़चिड़ापन रहेगा, हमेशा उनका जो मन विचलित होता रहेगा, यहाँ तक कि याददाश्त जो भी मन भ्रम, याददाश्त जाने की भी संभावना होती है और कहीं ना कहीं हेल्थ में भी हमें परेशानी करती है। तो उन्हें मैंने सजेशन किया है कि आप ऐसा करो, ये बेडरूम को छोड़ के इस जो साउथ ईस्ट वाले बेडरूम आप यहाँ पर शिफ्ट हो जाओ। साउथ ईस्ट हमारे कैश का भी होता है, साथ में हमारे ये इनिशिएटिव का भी होता है, तो साउथ ईस्ट के बेडरूम उसके लिए अच्छे हैं। मैंने उसे यहाँ पर बोला कि आप यहाँ पर चले जाओ, ठीक है ना, जिससे क्या होगा कि आपके जो पैसे रुके हुए हैं, यहाँ पैसे का भी जोन है, पैसे जो रुके हुए हैं, आपके पैसे फंसे हुए हैं, मनी का फ्लो भी आपको होता रहेगा यहाँ से।
और ओवरऑल देखें तो बाकी सारे जोन मुझे ठीक दिख रहे हैं। तो मैंने इसे यही दो छोटी रेमेडी बताई है, ठीक ना, जिससे हमारे जो क्लाइंट हैं सहमत हैं, बोल रहे हैं कि मैं इस पर ज़रूर अमल करूंगा और इसका रिजल्ट या अच्छा हो या बुरा हो वो मुझे इक्कीस दिन के अंदर वो बताने का प्रयास करेंगे। मैंने बोला बताइए, फिर उसके बाद आगे हम लोग फर्दर इसका काम करेंगे। इसी प्रकार यदि आपको भी अपने घर का मैप बनवाना है वास्तु के अनुसार, आप हमारे दिए हुए नंबर पर मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। बहुत ही बहुत ही नॉमिनल चार्ज मैं लेता हूं दोस्तों, ठीक ना। तो चलिए आज का वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं। अब हम लोग अगला आएंगे केस थ्री का वीडियो मैं जल्दी ही लाऊंगा। दो दिन बाद मेरी एक विजिट है, यही भटिंडा में ही है, ठीक ना, विजिट है। वहाँ भी उन्हें हेल्थ से इशू परेशानी आ रही है और मनी से रिलेटेड परेशानी आ रही है। तो चलिए हम लोग उसका भी पहले चेक करेंगे और फिर आपके साथ मैं शेयर करूंगा। राधे राधे, नमस्कार दोस्तों।